हेलो दोस्तों, welcome to online study point. मैं उदित गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों देखिए, ज्योग्राफी के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं ना, टॉप हंड्रेड क्वेश्चन दोस्तों, सिलेक्शन दिलाने वाले क्वेश्चंस। यहाँ से चार से पाँच प्रश्न आपके हर एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं दोस्तों जो बार बार सेट पैटर्न में होते हैं, एग्जाम में पूछ ले जाते हैं। आप अगर किसी भी प्रश्न पत्र को उठाकर देखेंगे पिछले वर्षों के ssc, railway, PSC, police, upsc या फिर कोई भी एग्जाम, तो वहाँ पर कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जो रिपीट जरूर हो जाते हैं। ssc का भी अगर आप उठा के देख लें, कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जो बार बार रिपीट होते हैं। वही मैं पिछले दस वर्षों के जितने बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन वही मैं सेलेक्ट किया हूँ पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रीड करके। तो यहाँ पर मैं आपको टॉप हंड्रेड भूगोल के क्वेश्चन कराऊंगा, टॉप वन लाइनर। ये आप अगर पूरा रिवीजन की दृष्टि से देखें तो अगर आप पूरा कर लेंगे साथियों तो आपका यहाँ से एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाने वाला है साथियों। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। हंड्रेड ज्योग्राफी क्वेश्चन काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से मैं कराऊंगा, यहाँ पर पूरा आपको रट जाएगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिए साथियों, ठीक है। चलिए फिर बिना किसी देरी की स्टार्ट करते हैं। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक एंजॉय करिए, मज़े करिए। और ये क्वेश्चन समझ लीजिए एग्जाम में छपने वाले क्वेश्चन है, यहाँ से आपके चार से पाँच अंक हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो जाएगा, यकीन मानिए साथियों। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, भूगोल का जन्मदाता किसे कहते हैं? काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन है, उत्तर हो जाएगा हिकेटियस को कहते हैं। नेक्स्ट है, किसे भौतिक भूगोल का जनक कहा जाता है? इसका उत्तर है पोलिडीनियम को भौतिक भूगोल का जनक कहा जाता है। अगला है, विश्व मानचित्र का निर्माण किसने किया था? उत्तर है अग्नेजी मेंडर ने। अगला प्रश्न है, भारत में बहने वाली कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? उत्तर है माही नदी, ये जो है कर्क रेखा को दो बार काटती है। हमारा अगला प्रश्न है, गल्फ स्ट्रीम किसके कारण उत्पन्न होती है? इसका सही उत्तर है जल स्तर में विभिन्नता के कारण गल्फ स्ट्रीम उत्पन्न होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा संघ शासित प्रदेश कौन सा है? उत्तर हो जाएगा लक्षद्वीप। अगला है, कौन सी चोटी अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है? उत्तर हो जाएगा सैडल पीक जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट है, किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है? साथियों आपको बता दूं कि इसका उत्तर हो जाएगा बांग्लादेश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है वो साझा होती है। ठीक है साथियों, देखिए साथियों जितने भी मैं प्रश्न करा रहा हूँ सारे के सारे बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, ये बार बार रिपीट होते हैं, इसलिए आप इसको स्किप मत करिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर आपको लगता है कि दिल से हम मेहनत कर रहे हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दे सभी स्टूडेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बैरन द्वीप किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है जो भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है? उत्तर हो जाएगा अंडमान द्वीप। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा यूरेनियम खान जो जादूगोड़ा है भारत के किस राज्य में स्थित है? उत्तर हो जाएगा झारखंड में। भारत में बहने वाली किस नदी को तिब्बत में सांगपो कहा जाता है? इसका राइट आंसर है ब्रह्मपुत्र नदी को जो है ये भारत में बहने वाली तिब्बत में इसको सांगपो कहा जाता है। नेक्स्ट है, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? उत्तर है कृष्णा नदी पर स्थित है नागार्जुन सागर परियोजना। अगला है हमारा, मौसम की दशाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है? उत्तर है मीटीरियोलॉजी कहा जाता है मौसम की दशाओं के अध्ययन को। नेक्स्ट है, मैगलन जलडमरू मध्य कहाँ स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रशांत महासागर और दक्षिण अटलांटिक महासागर के बीच में। अगला है, अरावली और विंध्य क्षेत्र के बीच कौन सा पठार स्थित है? उत्तर है मालवा का पठार स्थित है। अगला है, किस बंदरगाह को बंटवारे का पुत्र कहा जाता है? उत्तर है भारत के गुजरात राज्य का कच्छ जिले में स्थित कांडला बंदरगाह जो है उसको बंटवारे का पुत्र कहा जाता है। मिट्टियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सही उत्तर है पैडोलॉजी कहा जाता है मिट्टियों के अध्ययन को। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह मुंबई के अंदर। अगला है, मालवा पठार में किस प्रकार की मिट्टी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? उत्तर है काली मिट्टी पाई जाती है मालवा पठार में सर्वाधिक मात्रा में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीसवां, संगमरमर किस प्रकार की चट्टानों की श्रेणी में आता है? संगमरमर किस प्रकार की चट्टानों की श्रेणी में आता है? उत्तर है कायांतरित चट्टानों की श्रेणी में आता है। अगला है, भारत के किस राज्य में मैकाल पर्वतमाला स्थित है? मैकाल पर्वतमाला उत्तर है छत्तीसगढ़ के अंदर स्थित है। भागीरथी नदी पर बना टिहरी बांध बहुउद्देशीय परियोजना किस राज्य में स्थित है? उत्तर है उत्तराखंड के अंदर स्थित है। माजुली द्वीप जो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है भारत के किस राज्य में स्थित है? उत्तर है असम के अंदर स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट है, किसने कहा था भूगोल वह विज्ञान है जिसमें पृथ्वी को स्वतंत्र ग्रह के रूप में मान्यता देते हुए उसके समस्त घटनाओं और अंतः संबंधों का अध्ययन किया जाता है? उत्तर है कार्ल रिटर। अगला प्रश्न है, हमारे पृथ्वी के निकट सबसे चमकीला और सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? सही उत्तर है शुक्र ग्रह जो है सबसे चमकीला और सबसे निकट गर्म ग्रह स्थित है पृथ्वी के निकट। अगला है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उत्तर है आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अगला है, कोरोमंडल तट किन दो भारतीय राज्य के तटीय भूभाग को कहा जाता है? कोरोमंडल तट कहा जाता है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के जो तट हैं उनको कोरोमंडल तट कहा जाता है। अगला है, कर्नाटक राज्य में स्थित जोग प्रपात किस नदी पर स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है साथियों। उत्तर है शरावती नदी। शिपकीला दर्रा किस भारतीय राज्य में स्थित है? उत्तर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश के अंदर। मध्य प्रदेश के किस जिले में हीरे की खान पाई जाती है? काफी महत्वपूर्ण उत्तर है। उत्तर है पन्ना में जो है हीरे की खान भारत की एकमात्र पाई जाती है।
सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा यानी कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? अहमदाबाद, जो कि गुजरात के अंदर, राज्य के अंदर आता है। अगला है नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? उत्तर है कोलकाता के अंदर। अगला प्रश्न है, सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? उत्तर है शुक्र ग्रह सबसे चमकीला है। अगला है मंगल ग्रह को हमारे सौरमंडल का लाल ग्रह कहा जाता है, किसके कारण इस ग्रह का रंग लाल है? उत्तर हो जाएगा आयरन ऑक्साइड के कारण इस ग्रह का रंग लाल है। कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे नज़दीक स्थित है? उत्तर बुध जो है मरकरी, ये सबसे सूर्य के सबसे नज़दीक स्थित है बुध मरकरी। अगला है संयुक्त राज्य अमेरिका का न्यूयॉर्क शहर किस नदी के किनारे स्थित है? उत्तर है हडसन नदी के किनारे संयुक्त राज्य अमेरिका का न्यूयॉर्क शहर स्थित है। कौन सा जलडमरू मध्य अमेरिका को रूस से अलग करता है? उत्तर है बेरिंग जलडमरू मध्य जो है ये अमेरिका को रूस से अलग करता है। अगला प्रश्न है, कौन सा जलडमरू मध्य प्रशांत महासागर को हिंद महासागर से जोड़ता है? उत्तर है मलक्का जलडमरू मध्य। अगला क्वेश्चन है, कोयला बहुउद्देशीय परियोजना किस भारतीय राज्य में स्थित है? उत्तर है महाराष्ट्र के अंदर कोयला बहुउद्देशीय परियोजना स्थित है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का वह एकमात्र राज्य जो मूंगा रेशम का उत्पादन करता है। भारत के एकमात्र राज्य जो मूंगा रेशम उत्पादन करता है, उत्तर हो जाएगा असम। नेक्स्ट है, दक्कन भारत का सबसे बड़ा जल प्रवाह, दक्षिण भारत का सबसे बड़ा जल प्रवाह तंत्र कौन सा है? गोदावरी। दक्कन पठार का जो सबसे बड़ा जल प्रवाह तंत्र है गोदावरी। अमरावती जलाशय भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य। किस प्रकार की ज्वार की ऊंचाई सबसे कम होती है? उत्तर है निम्न ज्वार। हमारा अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी की, पृथ्वी अपनी धुरी पर किस ओर घूमती है? उत्तर है पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है पृथ्वी अपनी धुरी पर। हमारा क्वेश्चन नंबर 45 है, भूमध्य या विषुवत रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? इसका उत्तर है उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य को एशिया के अंडों की टोकरी कहा जाता है? उत्तर है आंध्र प्रदेश को। क्षोभमंडल या वायुमंडल के किस परत को कहते हैं? उत्तर है निचले परत को कहा जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, देखिए काफी महत्वपूर्ण, भौगोलिक आधार पर ब्रह्मांड के अध्ययन को क्या कहा जाता है? इसका उत्तर है कॉस्मोलॉजी कहा जाता है। अगला, एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल का नाम क्या है? उत्तर है गोबी मरुस्थल। कौन सा देश कच्चे तेल का सबसे बड़ा भंडारक है? उत्तर है वेनेजुएला। भारत की सर्वाधिक अभ्रक उत्पादक राज्य कौन सा है? इसका उत्तर है आंध्र प्रदेश भारत का सर्वाधिक अभ्रक उत्पादक राज्य है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार की चट्टानों में कोयला पाया जाता है? उत्तर अवसादी चट्टानों में कोयला पाया जाता है। अगला प्रश्न, किस खनिज नमक का उत्पादन होता है? इसका उत्तर है हाइलाइट। अगला क्वेश्चन, देश का कौन सा शहर भारत में हीरो के व्यापार के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध है? इसका उत्तर है सूरत। नेक्स्ट क्वेश्चन, दाल के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? उत्तर है प्रथम।
अगला क्वेश्चन है हमारा, देखिए साथियों काफ़ी महत्वपूर्ण है। छत्तीसगढ़ राज्य का बाला बालोडीला शहर किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, अधिकतर चट्टानों खनिजों में कौन सा तत्व सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? उत्तर है ऑक्सीजन। नेक्स्ट है, भारत में सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? उत्तर है मध्य प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट है, 2011 के जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या विश्व की कुल जनसंख्या कितना प्रतिशत है? उत्तर है 17.5 परसेंट। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस जिले में केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? इसका राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उत्तर, इसका उत्तर हो जाएगा भरतपुर में जो है केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान स्थित है राजस्थान के अंदर। अगला है, वरुण ग्रह की खोज किसने की थी? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जहान गाले ने। नेक्स्ट, सौरमंडल का एकमात्र ग्रह कौन सा है जहां जीवन है? इसका उत्तर है पृथ्वी ग्रह, ठीक है। नेक्स्ट है, हेलेना मुख हेलेना धूमकेतु का परिक्रमण काल कितने वर्ष का होता है? उत्तर हो जाएगा 76 वर्ष। राजस्थान के किस जिले में केवलादेव गाना राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? राइट आंसर है भरतपुर के अंदर। अगला प्रश्न है, वरुण ग्रह की खोज किसने की थी? उत्तर है जहान गाले ने। अगला प्रश्न है, सौरमंडल का एकमात्र ग्रह कौन सा है जहां जीवन है? उत्तर है पृथ्वी। हेलेना मुख्य धूमकेतु का परिक्रमण काल कितने वर्ष का होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा seventy six year. Next question है, किसकी उपस्थिति के कारण हमारी पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है? उत्तर है जल की उपस्थिति के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोसाल्ट जो एक प्रकार का चट्टान है, इसमें किस तत्व की मात्रा सबसे अधिक होती है? उत्तर है लोहा। नेक्स्ट, सिस्मोलॉजी किसका अध्ययन है? उत्तर है भूकंपों का अध्ययन है सिस्मोलॉजी। किस प्रकार की चट्टानों में ग्रेनाइट पाया जाता है? उत्तर है घुसपैठ या अग्नेय चट्टान, अग्नेय चट्टान, ठीक है। विश्व में सबसे ज़्यादा डाकघर किस देश में है? उत्तर है भारत के अंदर। तंबाकू के उत्पादन में किस देश का विश्व में प्रथम स्थान है? उत्तर है चीन का। लाल सागर और भूमध्य सागर को आपस में जोड़ने वाली नहर कौन सी है? उत्तर है स्वेज नहर। भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा को क्या कहते हैं? उत्तर रेड क्लिफ रेखा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा साथियों, देखिए, दुनिया में सोने की सबसे बड़ी खान किस देश में स्थित है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है तो कनाडा के अंदर। विश्व का सबसे पहला उद्यान कौन सा है? उत्तर है येलो स्टोन पार्क संयुक्त राज्य अमेरिका में। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? उत्तर है अफ्रीका महाद्वीप। विश्व की सबसे बड़ी नदी नील नदी पर बसा हुआ सबसे बड़ा शहर कौन सा है? उत्तर है काहिरा। अगला क्वेश्चन, विश्व के सबसे बड़े महाद्वीप एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? उत्तर है चीन। दुनिया में खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? उत्तर है कैस्पियन सागर दुनिया में सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। किस देश को विश्व की चीनी का कटोरा कहा जाता है? उत्तर है क्यूबा को। भारत के किस शहर को सात टापुओं का नगर कहा जाता है? उत्तर है मुंबई को कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नील नदी का उद्गम कहाँ से होता है? उत्तर है विक्टोरिया झील। भारत में बहने वाली कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती? उत्तर है माही नदी। स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ था? उत्तर है 25 अप्रैल उन्नीस सौ अठारह सौ उनसठ को। स्वेज नहर को व्यापार के लिए किस वर्ष खोला गया? उत्तर है सन अठारह सौ उनहत्तर में स्वेज नहर को व्यापार और यातायात के लिए खोल दिया गया था। इंदिरा गांधी नहर किस भारतीय राज्य की सबसे प्रमुख तथा सबसे बड़ी नदी है? उत्तर है राजस्थान। इंदिरा गांधी नहर का निर्माण किसने करवाया था? उत्तर है महाराजा गंगा सिंह ने।
भारत की सबसे बड़ी नहर इंदिरा गांधी नहर की लंबाई कितनी है? उत्तर है छः सौ उनचास किलोमीटर। नैनीताल झील किस भारतीय राज्य में स्थित है? उत्तर है उत्तराखंड के अंदर। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर कृषि कार्य होता है? उत्तर है इक्यावन प्रतिशत पर। नेक्स्ट है, किस शहर को भारत के सूती वस्त्रों की राजधानी कहा जाता है? उत्तर मुंबई को। वर्ष के किस दिन सूर्य हमारी पृथ्वी के सबसे निकट होता है? उत्तर है चार जनवरी को। किस पठार को विश्व का छत रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाता है? उत्तर है पामीर का पठार को। अफ्रीका महाद्वीप में कुल कितने देश मौजूद हैं? उत्तर है फिफ्टी फोर कंट्री। नेक्स्ट है, पीसा की झुकी हुई मीनार किस देश में स्थित है? उत्तर है इटली में। टावर ब्रिज कहाँ स्थित है? इसका उत्तर है यूनाइटेड किंगडम के लंदन शहर में। विश्व का सबसे ठंडा महाद्वीप कौन सा? उत्तर है अंटार्कटिका महाद्वीप। अगला क्वेश्चन है, नदियों की शाखाओं को भौगोलिक भाषा में क्या कहा जाता है? उत्तर है सहायक नदियाँ। पृथ्वी के केंद्र से गुजरने वाले अक्षांश रेखा को क्या कहा जाता है? भूमध्य रेखा। विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? उत्तर है चीन के शंघाई शहर में स्थित शंघाई बंदरगाह विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह है। विश्व का एकमात्र शहर कौन सा जो दो देशों में स्थित है? इस्तांबुल। किस मरुस्थल को मृत्यु मरुस्थल कहते हैं? अफगानिस्तान में स्थित दस्ताए मार्गा मरुस्थल को मृत्यु का मरुस्थल कहा जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। टॉप हंड्रेड ज्योग्राफी क्वेश्चन की बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन। वीडियो पसंद आई हो साथी तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे चैनल को सपोर्ट करिए, घंटी बटन दबाइए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए साथियों। अगला कौन सा टॉपिक आपको वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा साथियों। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।